भारत एक युवा राष्ट्र है विश्व के किसी भी देश की दुलना में यहां सरवाध्यक युवा है युवा शक्ति ही भारत की पहचान है फिर भी आजादी के बाद एक लंबे समय तक संसाधनों के अभाव में देश की युवाओं को अवसर नहीं मिल पाते थे 2014 से पहले खेल प्रतिभाओं को अवसरों, ट्रेनिंग एवं कोच की कमी के चलते खेलों में भारत का प्रदर्शन बहुत ही साधारन रहता था 2014 के पूर्जा और देश की प्रगती में उनका योगदान बढ़ाने के लिए उन्हें विभिन्ने योजनाओं से जोड़ा, खेलव खिलाडियों के साथ साथ एथलीट्स और पैरा एथलीट्स को आगे बढ़ाने पर जोर दिया युवाओं के शारिरिक और मानसिक विकास के लिए खेलो इंडिया और फिट इंडिया मूफमेंट चलाया और खेलो में गावाओं के युवाओं को आगे लाने की मुहीम शुरू की भारतीय खेल प्राधी करण ने स्थानिया युवाओं को अंतर राश्ट्रिय खेलों तथा उलम्पिक के लिए तयार करने और पदक प्राप्त करने के लिए टागिट उलम्पिक पोडियम स्कीम शुरू की जिसके तहट युवा खिलाडियों को वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग के साथ अत्याधुनिक खेल उपकरण वा आर्थिक सहायता दी जाती है अंतर राष्ट्रिय खेल प्रतियों गिताओं के प्रतियुवाओं को तयार करने के लिए वर्ष 2018 में खेलों इंडिया यूथ गेम्स की शुरुवात की उसी का परिणाम है कि Commonwealth Games, Asian Games और Vishwa Championship में देश के युवाओं ने अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया और Olympic Games में रिकॉर्ड बदक प्राप्त किये वर्ष 2017 से पहले उत्तर प्रदेश में खेल प्रोटसहन सिर्फ बातें थी खेल प्रतिभाएं सुविधाओं के अभाव में आगे नहीं बढ़ पाते थी वर्ष 2017 के बाद वर्वा शक्ति के प्रोटसहन से प्रदेश की तरक्की का रोड मैप तयार किया खेल और खिलाडियों को बढ़ावा देने तथा उन्हें अंतर राश्ट्रिय खेलों के लिए तयार करने के लिए अनेक योजनाय चलाई खेल कोटा के तहट सरकारी नौकरी की विवस्था फिर से शुरू की स्थानिय प्रतिभाओं को निखारने के लिए जनपत स्तर पर खेल प्रतियोगिताओं का आयोजन कराया माननिय मुख्यमंत्री जी ने कुष्टी और बैडमिंटन को गोद लेने का निरने लिया जिनहें राज्य सरकार द्वारा आर्थिक सहयता प्रदान की जाएगी विभिन्न राश्ट्रिय और अंतर राश्ट्रिय खेल प्रतिस परधाओं में उतक्रिष्ट प्रदर्शन करने वाले युवा खिलाडियों का राज्य स्तरिय सम्मान की आ गया उलम्पिक में स्वन पदक विजेता को 2 करोड रुपए, रजत पदक विजेता को 1 करोड रुपए, कांसे पदक विजेता को 1 करोड रुपए तथा चौथा स्थान प्राप्त करने वालों को 50 लाख रुपए की सम्मान राशी प्रदान की साथ ही प्रदेश के उलंपिक खिलाडियों को 25 लाख रुपए की प्रोथ सहन राशी से सम्मानित किया जो अन्य खिलाडियों के लिए प्रेरणा बना खेलों में उत्तर प्रदेश की एक अलग ही पहचान है केडी सिंग बाबू, मोहमद शाहिद और हौकी के महान जादूगर मेज़ा ध्यान चंद ने अपने खेल से पूरी दुनिया में देश का नाम रोशन किया जिनके सम्मान में प्रदान मंत्री जी ने देश के सर्वोच्च खेल पुरसकार का नाम मेज़ा ध्यान चंद खेल रत्न पुरसकार रखा प्रदेश के प्रथम खेल विश्व विद्याले मेजर ध्यान चंद खेल विश्व विद्याले मेरट का शिला न्यास किया जा रहा है जहां युवाओं को सभी खेलों का विश्व स्तरिय शिक्षन प्रशिक्षन मिलेगा उन्हें भविश्य के ओलंपिक खेलों के लिए तयार किया जाएगा मेरट के खेल सामान पूरी दुनिया में बहुत मशुहूर है प्रधान मंत्री जी के वोकल फॉल लोकल अभियान को और गती देते हुए खेल विश्व विध्याले के निर्माण से स्थानिय ओडियो पी उत्पादों को विश्व स्तरिय पहचान मिलेगी और रोजकार के नए अवसर स्रेजित होंगे खेल खेल विध्यान तथा खेल प्रध्योगी के विभिन पाठ्यक्रमों के साथ प्रशिक्षण एवं शोध कारिय होगा और राश्ट्रिय अंतर राश्ट्रिय प्रतियोगिताओं में प्रदर्शन के आधार पर सनातक की डिगरी धी जाएगी विश्व विध्याले में विशे स्पोर्ट सेंटर वस संस्थाओं के अलावा अत्याधुनिक मैदान, स्वेमिंग पूल, वेलोड्रोम साइक्लिंग ट्रैक और हाइटेक एवं मौदन स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर स्थापित होगा युवा शक्ति का जोश और प्रतिभा माननिय प्रधान मंत्री जी के नए और आत्म निर्भर भारत के निर्माण के संकल्प को पूरा करने में महत्वा पूर्ण भूमी का निभा रही है